नमस्कार दोस्तों, मुझसे कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या LAW OF ATTRACTION बिना ACTION के काम करता है, और मैं प्राउडली बहुत अच्छे से हमेशा इसका जवाब देता हूँ कि हाँ बिल्कुल, LAW OF ATTRACTION सिर्फ आपकी वाइब्रेशन पे काम करता है, आपके ACTION से इसका कोई लेना देना नहीं होता। इवन अगर आप जो ACTION भी लेते हो वो भी आपकी वाइब्रेशन में ही आपको हेल्प करता है। तो मेरा ये आंसर कई लोगों को हमेशा बहुत कंफ्यूज भी करता है कि क्या मैं आपको ACTION लेने से मना करता हूँ, तो इसका आंसर है बिल्कुल भी नहीं। बस मैं ये कहता हूँ कि LAW OF ATTRACTION vibration पे काम करता है, ACTION पे नहीं, आपकी फीलिंग्स पे काम करता है, एक्शंस पे नहीं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में इस चीज़ को बताऊंगा ताकि आप भी इस बात पे बिलीव कर पाओ, क्योंकि ये रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा आ जाती है माइंड में कि हम ACTION नहीं ले पा रहे, इसकी वजह से manifestation नहीं हो रहा। जब मैं LAW OF ATTRACTION सीख रहा था तब मेरे माइंड में भी ये क्वेश्चन हमेशा होता था, क्योंकि मैं जहाँ भी देखता था वहाँ पे हमेशा ये बात कही जाती थी कि LAW OF ATTRACTION बिना ACTION के काम नहीं करता। और मेरे मन में सिर्फ एक क्वेश्चन आता था कि अगर ACTION से ही सब कुछ करना है तो मैं LAW OF ATTRACTION को फॉलो ही क्यों करूँ, क्यों अपने दिमाग को थकाऊँ इतना, क्यों अपने आप को इतना परेशान करूँ, जब ACTION से ही सारी चीज़ें होनी है तो मैं खुद ना कर लूँ ACTION। इनफैक्ट ACTION लेकर के मैं अपनी लाइफ में बहुत बार देख भी चुका था और कभी भी मुझे उसका रिजल्ट नहीं मिला था, या मिला भी तो बहुत टेम्प्रेरी मिला। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे मुझे टीचिंग्स में मैं आगे बढ़ने लगा और abraham hicks की टीचिंग्स मेरे पास आई LAW OF ATTRACTION की, तो मैं इस चीज़ को समझने लगा कि ACTION एक्चुअल में नेचुरल होता है। आप जिस फीलिंग में रहते हो उसी तरह का आप एक्ट करते हो। अब इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ इस चीज़ को। अब्राहम कहती है कि आप जब इस धरती पर जन्म लेते हो तो आप जन्म लेने से पहले ही ये सोचकर इस दुनिया में आते हो, यानी जन्म लेने से पहले ही आपको ये बात पता होती है कि इस दुनिया में, इस वाले फिजिकल वर्ल्ड में आप जो चाहोगे आपको वो हमेशा मिलेगा। आप अपनी लाइफ के क्रिएटर खुद रहोगे, आप अपनी लाइफ को अपने तरीके से क्रिएट कर सकोगे। और आप जो अपनी लाइफ में क्रिएट करोगे वो आपके ACTION से नहीं होगा, आपके वर्ड से नहीं होगा, आपके थॉट्स और आपकी फीलिंग से होगा। इवन आप समझो इसको सिंपल शब्दों में तो आपकी वाइब्रेशन से होगा। और जब आप इस धरती पे जन्म लेते हो तो आप ACTION वाइज कोई चीज़ें नहीं करते, आप वाइब्रेशन ही होते हो। और उसके अलावा भी आप देखोगे तो आप लैंग्वेजेस को नहीं समझते। अब इसके एग्जाम्पल में अगर छोटे बच्चे के अराउंड ही अगर आप कोई चीज़ देखो तो उसके सामने अगर कोई झगड़ा करे तो वो बच्चा भी रोने लगता है, उसके सामने कोई खुश हो उसे प्यार करे तो वो हंसने लगता है। शब्द बोलना तो वो बाद में सीखता है, चलना फिरना वो बाद में सीखता है, यानी ACTION की सारी चीज़ें बाद में होती है। तो जो चीज़ें बाद में होती है, जो स्टार्टिंग से नहीं है, उसको सच नहीं कहा जा सकता। लेकिन ACTION इतने नेचुरल होते हैं कि थॉट्स का फ्लो और ACTION का फ्लो अगर आप देखो तो उसी में से आपको इस चीज़ को समझ में आ जाएगा कि जैसे थॉट्स एक दिन में साठ हज़ार से ज़्यादा हमारे माइंड में आते हैं, लेकिन एक दिन में आप साठ हज़ार एक्शंस नहीं ले सकते, लेकिन थॉट्स क्रिएट कर सकते हो। अब हम आते हैं कि ACTION किस तरीके से नेचुरल होता है। अगर आप अपनी ओवरऑल लाइफ में ही देखो, अपने अराउंड एग्जांपल्स देखो कि जो पर्सन डिप्रेशन में होता है, बहुत ज़्यादा इमोशन उसके हैवी होते हैं अपने आप को लेकर के, उसका ACTION ही यही होता है कि वो कई बार अपने आप को नुकसान पहुंचाता है। और जब आपकी वाइब्रेशन एंगर में होती है, आप बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं, तो गुस्से में आप अपना नुकसान भी करते हो, कहीं ना कहीं सामने वाले का भी नुकसान करते हो। लेकिन अब्राहम कहती है कि डिप्रेशन से बेहतर होता है एंगर, क्योंकि डिप्रेशन में आप अपनी जान ले सकते हो, लेकिन एंगर में आप भले उस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो। और सेम अगर आप देखो ब्लेम में अगर कोई पर्सन होता है जिसके माइंड में सिर्फ ब्लेम है, कि मेरी लाइफ में इन सर्कमस्टेंसेस की वजह से, इन चीज़ों की वजह से, इन लोगों की वजह से मेरी लाइफ चेंज नहीं हो पा रही, तो ऐसे में उस पर्सन का ACTION ही यही होगा कि वो दिन भर ब्लेम करता रहेगा। तो इस जगह पर जब उसे ऑलरेडी पता है कि उसकी लाइफ उसकी वजह से नहीं, दुनिया के दूसरे लोगों या अपॉर्चुनिटीज़ या दूसरे सर्कमस्टेंसेस की वजह से ख़राब है, तो ऐसे में पर्सन ACTION क्या लेगा? कुछ भी नहीं ले पाएगा, क्योंकि उसका माइंड उसको ACTION के लिए इंस्पायर नहीं करेगा, उसका माइंड उसको और ब्लेम करने के लिए इंस्पायर करेगा कि तुम दूसरों को और ब्लेम करते रहो और खुश रहो अपने मन में कि तुम्हारी गलती नहीं है, दुनिया की गलती है, ऐसा सोच करके अपने काम को आप टालते रहो। तो ये सारे जो इमोशंस होते हैं इसमें होता है ब्लेम की वजह से आपका प्रोक्रास्टिनेशन, और प्रोक्रास्टिनेशन आपको किसी चीज़ में आगे नहीं बढ़ने देता, क्योंकि वहाँ पर आपका माइंड वर्क नहीं कर रहा होता, एक पैटर्न को ब्रेक नहीं कर रहा होता। मन में यही लगने लगता है कि जब सारी चीज़ें मेरे कंट्रोल में ही नहीं है तो मैं कंट्रोल क्या करने की कोशिश करूँ, मैं ACTION क्यों लूँ। और जब हम अपने इमोशनल स्केल में आगे बढ़ते हैं, अपनी वाइब्रेशन में आगे बढ़ते हैं, अब इमोशनल क्या है, इमोशनल स्केल क्या है, उसके लिए मैं आपको एक वीडियो अपने कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आप उसे देखिएगा, आप समझ जाओगे। टॉपिक थोड़ा सा लंबा है इसलिए मैं इस वीडियो में नहीं बता रहा। ओवरऑल अगर आप उसे सीखना चाहते हो तो आप डेफिनेटली उसको देखिएगा, अब्राहम का प्रोसेस है वो, और डेफिनेटली उसको जब आप देखोगे तो आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस आएंगे, क्योंकि इमोशन सारे एक ही जैसे होते हैं हर किसी के। अब उसके अलावा जब आप अपनी वाइब्रेशन को बढ़ाते हो, इमोशनल स्केल में जब आप ऊपर जाते हो, आपकी वाइब्रेशन बढ़नी स्टार्ट होती है पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन के साथ या होप के साथ, तो आपके अंदर एक नई ऊर्जा जागती है कि हाँ मेरी लाइफ भी चेंज हो सकती है, हाँ मेरी लाइफ में भी कुछ अच्छा हो सकता है। जब पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन या होप आती है तब इंसान इंस्पायर होता है कि हाँ मैं अपने लिए कुछ करूँ। तो जब तक आप उस पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन या होप की फीलिंग में नहीं पहुँच जाते तब तक आप ACTION लेने से अपने आप को हमेशा देखोगे, अपने आप को दूरी करते जाओगे, आप ACTION ले ही नहीं पाओगे। और ऐसे में अब्राहम कहती है कि आप जब चीज़ों को इमोशनली ना करके ACTION वाइज करने की कोशिश करते हो तो आप अपनी लाइफ में बहुत बड़ी रेजिस्टेंस को क्रिएट करते हो, और उस रेजिस्टेंस की वजह से आपकी लाइफ ख़राब होती चली जाती है और आपको लगता है कि आप में कोई फॉल्ट है, जबकि आप देखोगे तो वो थॉट्स का फ्लो और ACTION का फ्लो मैच नहीं कर रहा होता। चलो मैं आपको अब्राहम का इमोशनल स्केल इसी में दिखा देता हूँ, आपको दूसरी वीडियो में जाने की जरूरत नहीं। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ये abraham hicks का इमोशनल स्केल है, जिसमें 1 से लेकर के 22 तक इमोशंस लिखे हुए हैं। जिसमें आप नंबर 1 पे देखोगे तो joy, knowledge, empowerment, freedom, love, appreciation ये है, तो इसको आप अलाइनमेंट समझ सकते हो। और 22 नंबर पर अगर आप देखो तो fear, grief, depression, disappear, powerlessness, ये रेजिस्टेंस है। और ओवरऑल देखा जाए तो हर एक इमोशंस को इतना नहीं देखना होता, आपको बस ये समझना होता है कि कहाँ तक आप जा रहे हो, यानी आप कहाँ पे स्टैंड करते हो। अगर आप 22 नंबर पे खड़े हो और 22 नंबर पे आपका इमोशन है तो आप एक्शंस लेने के लिए कभी इंस्पायर नहीं हो पाओगे। जैसे 22 नंबर में लिखा है फियर, और मान लीजिए आप स्टूडेंट हो, आपको कोई चीज़ अपनी लाइफ में करनी है, भले आप स्टडी कर रहे हो, आपको एग्जाम निकालना है, लेकिन आपके अंदर इतना फियर है कि उस एग्जाम को लेकर के कि आप कुछ कर नहीं पा रहे, आपको समझ नहीं आ रहा कि आप कहाँ से स्टार्ट करो।
तो फियर में आपके एक्शंस ऐसे हो जाएंगे कि आप और फियर क्रिएट करने लगोगे। और फियर क्रिएट कैसे होगा कि आप पढ़ाई से और दूर होते चले जाओगे, आप पढ़ना भी चाहोगे, आपको पढ़ने की इच्छा नहीं होगी, आप पढ़ोगे भी आपको समझ में नहीं आएगा और इसकी वजह से आपका फियर बढ़ता जाएगा। लेकिन अब्राहम कहती है कि भले ही आप 22 नंबर पे हो या आप जहाँ पे स्टैंड करते हो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, आप कहाँ जा रहे हो वो इंपॉर्टेंट है। यानी एक नंबर पर अगर कोई है, एक नंबर की वाइब्रेशन पे, तो वहाँ से अगर वो उठ के 2 3 4 5 तक आ रहा है ठीक है, लेकिन 6 7 8 9 10 यहाँ तक आ जा रहा है तो वो रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहा है अपनी लाइफ में। लेकिन कोई पर्सन 22 नंबर पे है, अगर वो 22 से 21 में भी आ जा रहा है ना, तो वो एक स्टेप अलाइनमेंट में है। और आपको 22 से सीधा 1 पे नहीं जाना क्योंकि वो फासला बहुत दूर है आपसे। आपको 22 से 21, 21 से 20, 20 से 19, 19 से 18, इस तरीके से अपनी वाइब्रेशन को चेंज करते जाना है। और जैसे 5-6 नंबर तक आप पहुंचोगे, आप देखोगे आपकी लाइफ में वो चेंजेस खुद ही आने लगेंगे। अब जैसे मैं फियर की बात कर रहा था, तो स्टूडेंट्स में फियर होता है एग्जाम्स को लेकर के, अपनी पढ़ाई को लेकर के, और उसकी वजह से वो फियर इंक्रीज होता रहता है। कई लोगों को फिर इनसिक्योरिटी भी होती है कि नहीं हुआ तो क्या होगा, या मैं इनसिक्योर हूँ कि किसी और को मिल जाएगा ये चीज़, या बहुत कम लोगों का यहाँ पे होता है, या जो भी है माइंड में चल रहा होता है, या गिल्ट है कि मैंने पढ़ा नहीं। चलो मैं इसको आपको एक एग्जांपल के तौर पे समझा ही देता हूँ कि यहाँ से एक्चुअल में निकलना कैसे है। मान लीजिए कोई स्टूडेंट है, वो 22 नंबर पे है, बहुत ज़्यादा फियर में है कि मेरा एग्जाम नहीं क्लियर हो पा रहा, बहुत डिप्रेस्ड फील कर रहा है, पावरलेसनेस फील कर रहा है, डिसअपियर हो रहा है, ग्रीफ फील कर रहा है। तो ऐसे में उस पर्सन की एक्शंस भी वैसे होंगे, इमोशंस भी वैसे होंगे कि वो बहुत परेशान हो जाएगा, काम ही नहीं कर पाएगा, अपनी पढ़ाई ही नहीं कर पाएगा। और ऐसे में सोचता रहेगा कि कैसे मैं इस चीज़ से बाहर निकलूँ। और फिर इनसिक्योरिटी की फीलिंग उसके अंदर अगर आती है, गिल्ट भी वो अपने अंदर ले आता है कि ठीक है मुझे गिल्ट है कि मैंने अभी तक पढ़ाई नहीं की, और अपने अंदर समझो कि हाँ मुझे जेलसी भी है कहीं ना कहीं कि मेरे दोस्त या मेरे अराउंड के लोग मुझसे बेटर फील कर रहे हैं या बेटर पढ़ाई कर रहे हैं। या जेलसी अगर आपको नहीं नज़र आती अपने आप में तो देखो कहाँ आपके हेट्रेड और रेज है। पढ़ाई को लेकर के कई बार हमारे अंदर बहुत हेट्रेड हो जाता है कि हमारा एजुकेशन सिस्टम ऐसा है या वैसा है। एक्चुअल में बोलूँगा खराबी कहीं नहीं होती, खराबी सिर्फ अपने मन में होती है। हम कहीं ना कहीं चीज़ों को उस तरीके से देखते हैं तो रियलिटी हमारी वैसी बन जाती है, क्योंकि उसी एजुकेशन सिस्टम में बहुत लोग बहुत अच्छा भी करते हैं। तो देखो 22 नंबर पे आप थे, 22 नंबर में आप पूरी तरह से हेल्पलेस थे, लेकिन एटलीस्ट भले आप 17-18 नंबर तक भी आ जाते हो या 19 पे भी आ जाते हो तो आपको समझ में आ जाता है कि ठीक है आपके अंदर अब गुस्सा है, हेट्रेड है। और 17 नंबर पे आप देखोगे एंगर है, आप भले एंगर तक पहुंच गए। 22 नंबर पे आप फियर थे, फियर में आप कुछ नहीं कर पा रहे थे, एटलीस्ट एंगर में आपके माइंड में ये तो आ रहा है कि हाँ ठीक है अब जो हुआ मुझे एंगर से उस चीज़ को रिलीज़ करना है, मेरे अंदर एंगर है, डिस्करेजमेंट है कि मैं इस चीज़ को नहीं कर पा रहा, ब्लेम है एजुकेशन सिस्टम के लिए मैं इस चीज़ को नहीं कर पा रहा, वरी है मेरे करियर के लिए, डाउट है मेरे करियर के लिए, मैं डिसअपॉइंट हूँ मेरी लाइफ के लिए, मैं ओवरवेलम हूँ, फ्रस्ट्रेशन में हूँ, इरिटेशन में हूँ, पेसिमिज्म में हूँ, बोर हो रहा हूँ, पढ़ाई नहीं कर पा रहा हूँ। बोर तक आप पहुँच गए तो समझ लो आपका आधा काम तो वैसे हो गया। फिर कंटेनमेंट है, होपफुलनेस है। होपफुलनेस जैसा मैं कह रहा था कि होपफुलनेस से आपकी अलाइनमेंट स्टार्ट होती है कि आप भले ही किसी भी जगह पे स्टैंड करते हो आपको नीचे से हमेशा ऊपर की ओर जाना है, ऊपर से नीचे की ओर आप आते हो। वैसे देखोगे तो हमेशा अप डाउन इसमें चलता रहता है, लेकिन भले आप एक नंबर पे हो, यानी एक नंबर से अगर आप डाउन गिरोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आप पाँच छः नंबर पे जाओगे या बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस क्रिएट कर लोगे तो डाउट वरी एंगर तक आप चले जाते हो। लेकिन अगर आप ऑलरेडी बाईस नंबर पे हो तो उससे नीचे चले जाओ तो आप समझ लो फिर आपका क्या होता है हालत। और अब्राहम कहती कि एक नंबर से भी आप कहीं ऊपर जा सकते हो, बाईस नंबर से भी आप कहीं नीचे जा सकते हो, क्योंकि इमोशंस एक के बाद एक मल्टीप्लाई होते चले जाते हैं। तो इस इमोशनल स्केल को देख करके आप ये समझो कि एटलीस्ट आप हो कहाँ पे, इस जगह पे कहाँ स्टैंड करते हो, और उस जगह पे देखो और कैसे उससे ऊपर जाना है, एक स्टेप भी ऊपर जाना है वैसे देखो। अगर बीस इक्कीस बाईस उन्नीस ऐसी वाली जगह पे आप देखते हो तो अपने अंदर एंगर लाने की कोशिश करो, यानी एंगर देखोगे तो बुरा नहीं होता। अगर कोई एक या दो नंबर पे है, ऑलरेडी अलाइनमेंट में है, सब कुछ अच्छा है उसकी लाइफ में, अगर वो एंगर क्रिएट कर रहा है तो उसके लिए वो रेजिस्टेंस है, क्योंकि वो एक बेटर स्टेट से बहुत वर्स स्टेट में चला गया। लेकिन अगर आप बाईस इक्कीस बीस ऐसी वाली जगह पर हो, आप उससे बेटर फील करने के लिए एंगर का भले सहारा ले रहे हो, तो आप बाईस से सत्रह नंबर पर आ गए, तो ये आपके लिए अलाइनमेंट हुई, क्योंकि आपने अपनी रेजिस्टेंस को पहले से थोड़ा रिलीज़ करना सीख लिया। अब उससे ऊपर आप जाते जाओगे, जितना जितना ऊपर आप जाते जाओगे आपकी मैनिफेस्टेशन उतनी होती रहेगी। आपको ओवरऑल ये देखना है कि आपको एक से लेकर के दस के बीच में रहना है, दस के भी बीच में नहीं, मैं बोलूँगा एक से लेकर छः तक ही ओवरऑल रहता है। तो अपने काम को उसी तरीके से रखना, अपने माइंड को उसी तरीके से रखना है कि नीचे से ऊपर हमेशा होते रहे। और क्योंकि आप जहाँ भी रहो बैलेंस अप डाउन रहेगा, तो टॉप पे रहोगे तो वहाँ से अगर इमोशंस डाउन भी होते तो बहुत ज़्यादा नहीं होंगे। अगर सेंटर पे आप हो तो सेंटर में से भी आप रेजिस्टेंस बहुत क्रिएट कर लेते हो, और रेजिस्टेंस में ऑलरेडी हो तो रेजिस्टेंस में बहुत रेजिस्टेंस आप क्रिएट कर लेते हो। तो बस इस इमोशनल स्केल का आप स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर आप गूगल पे भी टाइप करोगे abraham hicks इमोशनल स्केल तो वो आपको मिल जाएगा। उसको आप पेपर पे निकाल के या फिर प्रिंट आउट निकाल करके अपने घर पे या अपने फ़ोन पे लगा करके रखो, ताकि आप अपने इमोशंस को समझ पाओ कि आप कहाँ पर हो और कहाँ आप जा रहे हो। और जैसे जैसे आपके इमोशंस बेटर होते जाएंगे ना, आप खुद ही समझते जाओगे कि किस जगह पे ACTION नेचुरली होते हैं, किस जगह पे नहीं होते। एक्चुअल में देखोगे तो ACTION हर ही जगह नेचुरल है। जैसे डिप्रेशन में अपने आप को नुकसान पहुंचाना नेचुरल है, फियर में अपनी पढ़ाई से दूर हो जाना ये ACTION है, ये नेचुरल है। तो उसी तरीके से देखोगे ब्लेम में अगर आप हो तो आप ब्लेम कर रहे हो तो ब्लेम में आप ब्लेम ही करोगे, ACTION नहीं लोगे अपने काम के लिए। तो जब आपके अंदर होप होगी, ऑप्टिमिज्म होगी कि मुझे एक बेटर लाइफ चाहिए, मुझे एक अच्छी लाइफ चाहिए, तो उसके लिए आपका माइंड आपको फिर इंस्पायर करता है कि आपको वो चीज़ मिले। तो जब वहाँ पे आपका ACTION होता है ना, तो ACTION इतना नेचुरल होता है कि आपको उस जगह पे मेहनत नहीं लगती। जैसे यहाँ पे फियर में जब आप होते हो, आप कितनी कोशिश कर लो आप पढ़ाई नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप फियर के इमोशन में हो। वहाँ से आप अपने ACTION वाइज अपने इमोशन को चेंज करने की कोशिश कर रहे हो। तो यहाँ से ये समझ में आता है कि थॉट्स का फ्लो जो सात हज़ार से ज़्यादा है और आप वाइब्रेशनली इस जगह पर स्टैंड करते हो जहाँ पर फियर ही बहुत ज़्यादा है, साठ हज़ार थॉट्स फियर के और कहाँ एक्शन। तो एक्शन से आप कितना ही उसको चेंज कर पाओगे, वो सबसे बड़ी बात होती है। तो अब्राहम कहती है एक्शन से आप चीज़ों को चेंज नहीं करते, आप अपनी वाइब्रेशन से चीज़ों को चेंज करते हो और वाइब्रेशन से आपकी ओवरऑल लाइफ चेंज हो जाती है, क्योंकि एक्शन सारी चीज़ें आपकी थॉट से जुड़ती हैं। कि जैसे अगर मुझे ये वीडियो बनानी थी, वीडियो बनाने का ख्याल मेरे मन में पहले आया, वीडियो मैंने बाद में बनाई। ऐसा नहीं हुआ कि मैंने वीडियो तैयार की बाद में सोचा कि क्या बनाऊँ। तो वो चीज़ है कि पहले आप एक्शन को, अब्राहम कहती है कि सेवेंटी टू एट्टी परसेंट कम कर लो, वाइब्रेशन को सेवेंटी टू एट्टी परसेंट बढ़ा लो। ऐसे में आप समझ जाओगे कि आप क्या थॉट फील करते हो, क्या सोचते हो और क्या मैनिफेस्ट होता है। जब आप अपनी लाइफ में खुश होते हो, knowledge, empowerment, freedom, love, appreciation, passion, enthusiasm, happiness, positive expectation, belief, optimism, इस तरह के इमोशंस में होते हो, एक्शंस तो ऐसे हो जाते हैं चुटकी बजाने जैसे। जैसे मेरे लिए अब्राहम की वीडियोस बनाना है कि मुझे ना स्क्रिप्ट लिखनी पड़ती है ना कुछ सोचना पड़ता है, मन में टाइटल होता है कि इस टाइटल पे वीडियो बनानी है, वीडियो तैयार होगी। सारी चीज़ें आपके अराउंड होती है। बस क्या होता है कि हमारा नज़रिया जब चेंज हो जाता है ना तो फोकस हमारा बट जाता है। जब रेजिस्टेंस में हम होते हैं, फियर में हमारा इमोशन चला गया, फोकस फियर में है, फोकस ब्लेम में है, तो और उन चीज़ों को वो अट्रैक्ट करता है अपनी लाइफ में और उसी तरह के एक्शंस को क्रिएट करता है कि वो चीज़ें और लाइफ में बढ़ जाए। कि फियर में पढ़ाई से दूर हो गए, उसकी वजह से पढ़ाई ख़राब हुई, अपने आप से परेशानी होने लगी, खुद को नफरत करने लगे। यहाँ पर ये चीज़ें आप देखने लगोगे। वहीं अगर आप देखोगे इमोशनल स्केल में जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे आपके एक्शंस धीरे धीरे चेंज होते जाएंगे। तो आप कहीं भी स्टैंड करते हो, एक से लेकर बाईस तक ही आपके इमोशंस होंगे। इसमें आप समझो आपके इमोशंस कौन से हैं और उस जगह में से कहाँ आप मूव कर रहे हो। अगर ऊपर में हो तो ऊपर से ऊपर ही जाने की कोशिश करो, नीचे हो तो नीचे से ऊपर जाने की कोशिश करो। और ये हमेशा ध्यान रखो कि थॉट्स आप अलाइनमेंट में भी रहो तो भी रेजिस्टेंस आता है या कॉन्ट्रास्ट आता है, लेकिन जब आप नंबर वन पे होते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आप पाँच छः या दस बारह तक ही जाते हो, या बहुत ज़्यादा आप बोलो डिप्रेशन तक तो नहीं जाते हो। तो ये चीज़ है कि कहीं ना कहीं हम अपनी लाइफ में रेजिस्टेंस को इस तरीके का क्रिएट कर लेते कि हम अपने इमोशंस को समझ ही नहीं पाते। और अब्राहम ऐसे टीचर है जो आपको हमेशा एक स्टेप अलाइनमेंट पे लेके जाने के लिए वर्क करने को बोलते हैं। ये नहीं कहते कि आप हमेशा पॉजिटिव सोचो, क्योंकि वो एक एक्चुअल में देखोगे तो पॉजिटिव सोचना ही एक्चुअल में एक ट्रैप है। मैं पॉजिटिव सोच सकता हूँ क्योंकि मैं एक अलाइनमेंट वाली सिचुएशन में हूँ। मेरे लिए जॉय, लव, एप्रिसिएशन, ग्रेटिट्यूड, ये फीलिंग बहुत ईजी है क्योंकि मेरे लिए नेचुरल हो चुकी है। लेकिन जब मैंने स्टार्ट किया था मैं डिप्रेशन में था, तो उस वक्त मैं किस चीज़ के लिए थैंक यू बोलता, किस चीज़ के लिए ग्रेटिट्यूड फील करता, किस चीज़ को अप्रिशिएट करता, किससे प्यार करता, खुद से प्यार करता, कैसे करता। तो वो चीज़ें थी। जैसे जैसे वाइब्रेशन बढ़ती गई मेरे लिए अपनी लाइफ पूरी चेंज होती गई, मेरा अपने आप को देखने का या दुनिया को देखने का नज़रिया ही बदलता गया। और इसी में आपकी सारी की सारी मैनिफेस्टेशंस रिलाई करती है, यानी आपको डिफरेंट कुछ करने की ज़रूरत नहीं, आप अब्राहम की टीचिंग्स को समझ ही जाओ तो आप देख लोगे अपनी लाइफ में चेंजेस। क्योंकि नंबर वन पे आप देखोगे तो जॉय, लव, एप्रिसिएशन के साथ एक और वर्ड भी है जो है नॉलेज। अपने माइंड को नॉलेज से इतना भर लो कि रेजिस्टेंस तो वैसे ही ख़त्म हो जाती है, क्योंकि मेरे अंदर अब्राहम की नॉलेज बहुत ज़्यादा है। अब्राहम को मैंने बहुत पढ़ा है, बहुत एक्सपीरियंस किया, उन्हीं को फॉलो किया है, तो उनकी टीचिंग्स का मैं बोलूँगा नॉलेज मेरे अंदर बहुत है। तो कोई चीज़ मेरी लाइफ में होती है, मुझे इमीडिएटली पता होता है कि कैसे मैं उस चीज़ से डील करूँगा। स्टार्टिंग में मुश्किल होता है, लेकिन मुझे पता है कि किस स्टेप करके जाना है। डायरेक्ट जाऊंगा तो रेजिस्टेंस क्रिएट होगी, तो इसलिए आप समझ सकते हो। जब आप इस चीज़ को फॉलो करना स्टार्ट करोगे तब आप इस चीज़ को बिलीव कर पाओगे कि Law of attraction action पे नहीं, आपकी वाइब्रेशन पे वर्क करता है, क्योंकि आप जिस वाइब्रेशन में हो उस वाइब्रेशन में आप वही ACTION लेते हो। और जब तक आप रिलीज़ करना नहीं सीखते, यानी 22 से 20 में जाना, 20 से 15 में जाना, 15 से 10 में जाना नहीं सीखते, तब तक एक्शंस आपके लिए बहुत मुश्किल होते हैं। और अगर आप इस चीज़ को नेचुरली करना चाहते हो, यानी इस चीज़ को आप समझना नहीं चाहते कि कितने इमोशंस हैं मुझे नहीं जानना, कौन-कौन से इमोशन पे हूँ मैं नहीं जानता, या मुझे नहीं जानना इन चीज़ों के बारे में, मुझे बस अपनी लाइफ को बेटर करना है, तो मेडिटेशन को अपनी लाइफ का हिस्सा बना लीजिए। आप भले ही 22 नंबर पे हो, देखते ही देखते आप एक नंबर पे आ जाओगे, लेकिन बस ये है कि डेली आपको मेडिटेशन करना होता है, क्योंकि मेडिटेशन में जब आप ब्रीदिंग पे फोकस करते हो, ब्रीदिंग पे जब आपका फोकस रहता है, कोई थॉट नहीं रहता, कोई थॉट नहीं रहता तो कोई रेजिस्टेंस नहीं रहता। तो डेली अगर करते हो तो रेजिस्टेंस आपकी कम होती जाती है। और एक से जो 5 की स्टेट होती है, अलाइनमेंट की जो स्टेट होती है, वो नेचुरल है आपके लिए। तो जैसे जैसे आप नेगेटिविटी को अपने अंदर से निकालते रहोगे, आप पॉजिटिविटी वाले स्टेट में खुद पहुंच जाओगे। तो मेडिटेशन को अगर आप अपनी लाइफ का हिस्सा बना लेते हो तो ये आपके लिए नेचुरली हो जाता है। अगर आप मेडिटेशन नहीं कर पाते या नहीं करना चाहते तो रिसेंटली ही मैंने माइंड रिप्रोग्रामिंग ऑडियोज़ बनानी स्टार्ट की है, जो आप सुनना स्टार्ट कर सकते हो अपनी लाइफ में। उसमें मैंने मेडिटेशन, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स, पिवटिंग, जो अब्राहम की टीचिंग्स हैं, उनको मिक्सचर बनाकर ही मैंने उस माइंड रिप्रोग्रामिंग ऑडियोज़ को बनाया है। तो ऐसे में आप मेरे चैनल पर भी उसे जा कर के सुन सकते हो, जिससे आपको 100% रिजल्ट मिलेंगे। और अगर आप चाहो तो पर्सनली भी आप अपने लिए बनवा सकते हो। और अगर आपको पर्सनली बनवाना हो तो आप उसके लिए मेरे मैनेजर अमृत को कांटेक्ट कीजिएगा उनके व्हाट्सएप नंबर पे। उनका व्हाट्सएप नंबर मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। और चैनल वाले माइंड रिप्रोग्रामिंग ऑडियोज़ जो है वो भी मैं कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।